Everyone, this is Anum Adeel and you are watching Cook and Travel. Cook and Travel के आज के मज़ेदार एपिसोड में आज की रेसिपी है मटन कढ़ाई की। तो चलें जी, मैंने दो बड़े साइज़ के प्याज ले लिए हैं, उसके साथ मैंने लिया है लहसुन अदरक का पेस्ट तीन चम्मच, दो बड़े साइज़ के टमाटर और साथ हरी मिर्चें। उसके लिए मैंने एक किलो मटन ले लिया है। तो चलें बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले आप एक बड़ा पतीला लें और उसमें कम से कम एक जग जो है वो पानी डाल दें। आहिस्ता से पानी को हम डाल लेते हैं और फिर उसके बाद अगला प्रोसेस शुरू करते हैं। बहुत ही मज़ेदार तरीका है ये मटन बनाने का और बिल्कुल देसी तरीका है, इससे बहुत ज़बरदस्त मटन बनेगा और आप ज़रूर ट्राई करिएगा, मुझे बताइएगा कि आपको कैसा लगा। उसके लिए मैंने एक किलो मटन लिया था। मटन को आप धो के इसमें डाल, साथ ही आपने जो दो बड़े साइज़ की प्याज ली हुई हैं उनको आप इसमें शामिल करें और उसके साथ जी जो बाकी इंग्रेडिएंट्स थे आ, मतलब जैसे लहसुन अदरक का पेस्ट और वो था, ये बिल्कुल देसी तरीका है, इसे आप ज़रूर ट्राई करिएगा और इससे बहुत ही यमी और बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी मटन बनता है। इसकी ग्रेवी का और इसके मसाले का बहुत ज़बरदस्त टेस्ट होता है। आप सब चीज़ों को मिक्स करके एक साथ ही इसमें डाल दें, जैसे टमाटर, हरी मिर्चें और ये सारी चीज़ें। सबसे पहले जो मेरे चैनल पे नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आपने लहसुन अदरक, हरी मिर्ची और प्याज डाल के इसको अच्छे से हिला देना है और चूल्हा जो है वो बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे रखना है ताकि मटन भी अच्छे तरीके से गल जाए। मैंने एक किलो मटन लिया था, आप अपने हिसाब से जितना आपको चाहिए उतना लें और इंग्रेडिएंट्स देख लीजिएगा। उसके साथ ही मैंने जो है वो सूखा धनिया और ज़ीरा, इसको अच्छे से आप कूट लें और उसके बाद आप अपनी जो हंडिया है उसमें मिक्स कर दें और उसके साथ हम डालेंगे, आ, मैंने लिया है नमक, हल्दी, लाल मिर्ची, काली मिर्ची और थोड़ा सा चाइनीज़ सॉल्ट। और उसके साथ मैंने कढ़ाई मसाला लिया था। थोड़ा सा कढ़ाई मसाला नहीं भी है तो कोई मसला नहीं, आप देसी मसालों ही से इसे बनाएं, बहुत ज़बरदस्त बनेगा। आपने टमाटर अभी नहीं डालने हैं, आपने देखा होगा मैंने टमाटर स्किप किए हैं, उसकी एक रीज़न है कि टमाटर जो हैं वो मटन के अच्छी तरह गलने से बाद और सारे मसाले सही से घुलने के बाद लास्ट पे डाला जाता है। देखें अभी काफ़ी हद तक जो मटन है वो पक गया है। अभी हम मज़ीद थोड़ा वेट करेंगे। तो लें जी, ये ऑलमोस्ट जो है वो बन गया है, काफ़ी ज़्यादा पानी भी सूख गया है, आप देख रहे हैं। इसे मज़ीद हम थोड़ी देर तक पकाते हैं। आप गोश्त को चेक कर लें, अगर अच्छे से गल गया है तो वेल एंड गुड। उसके बाद ये अभी मैं भूनने के प्रोसेस में हूँ तो मैं अभी इसमें टमाटर ऐड करूँगी ताकि टमाटर अभी अच्छे से बन जाएं। और जब आप लास्ट पे टमाटर डालते हैं तो मसाला बन बनाते वक्त जो है वो टमाटरों की एक फ्रेगरेंस और उसकी जो प्यूरी है वो बहुत ज़बरदस्त सी रेड शेड में मसाले के अंदर नज़र आती है। लेकिन जब आप काफ़ी देर पहले डाल देते हैं तो वो प्रॉपर भूनते भूनते उसका जो सारा कलर है या उसका एक जो स्पेसिफिक टेस्ट है कढ़ाई में वो कहीं ना कहीं जो है वो मिक्स हो जाता है। इसके बाद मैंने साथ ही इसमें ऑयल डाल दिया है और अभी मैं इसको अच्छे तरीके से भून लेती हूँ मटन को। तो आप आहिस्ता बिल्कुल लो फ्लेम करें और हल्के हल्के से सारे मटन को भूनते जाएं। देखें कितना अच्छा कलर आ रहा है मसाले का, क्योंकि मैंने टमाटर लास्ट पे डाले थे। इसी तरह से आप जो है वो लास्ट पे डालें और देखें रेड इतनी अच्छी ग्रेवी लग रही है। आप ज़रूर इसे ट्राई करें, आप इसे नान के साथ सर्व करें, रोटी के साथ करें, ये बहुत मज़ेदार और बहुत यमी लग रहा है। ऑलमोस्ट रेडी है। चलें अब मैं इसे डिश आउट करती हूँ और डिश आउट आप करें, आप इसके ऊपर जो है वो अच्छे तरीके से अदरक की गार्निशिंग करें, उसके साथ आप लगाएं हरा धनिया और मज़े से इंजॉय करें और मुझे बताएं कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं। Take care.